मैं अलका गुपता शेड़ वित्या मंदिर इंगलिश हाई स्कूल वसई इस्ट की अध्यापिका आज आपको पिंदी व्याकरन का पाट ग्यार प्रयाई वची शब्द पढ़ाने जा रही हूँ बच्चो हम एक ही प्राणी या वस्तु को कई नामों से पुकार सकते हैं इस से उनके अर्थ में कोई बदलाव नहीं आता ये शब्द एक दूसरे के समान या प्रयाईव होते हैं इन्हे हम समान आर्थी या प्रयाईवाची शब्द कहते हैं आईए बच्चो पाट शुरू करते हैं बच्चो यहां कुछ चित्र दिये गए हैं प्रतेग चित्र के साथ उसके चार-चार नाम लिखे हुए हैं यानि हम एक ही प्राणी या वस्तू को अनेक नामों से पुकार सकते हैं सबसे पहले है चिडिया, नबचर, खग, विहग उसके बाद है गर, सदन, आलय, भवन फिर उसके बाद है सूर्य, वानू, दिवाकर, दिनकर बच्चो यहां नाम अलग-अलग हैं प्रन्तू उनका अर्थ एक ही है समान अर्थ बताने वाले अलग-अलग शब्दों को ही हम प्रयाई वाची या समान अर्थी शब्द कहते हैं कुछ प्रयाई वाची शब्द आंख, नेत्र, नयन, लोचन आग, अनल, अगनी, पावक इच्छा, कामना, चाह, अभिलाशा कपड़ा, वस्त्र, चीर, पट चंद्रमा, राकेश, शशी, चांद जल, पानी, नीर, अम्बू नब, अकाश, आस्मान, गगन दर्ती, पृत्वी, वूमी, दरा पहाड, परवत, नग, गिरी पेड, तरू, विटप, रिक्ष फूल, पुष्व, सुमन, कुसुम बगीचा, उपवन, वाटिका, उध्यान बेटा, सुत, पुत्र, लड़का बगवान, इश्वर, परमेश्वर, प्रभू मा, माता, अंबा, जननी मित्र, दोस्त, सखा, मीत रात, रात्री, निशा, रजनी लड़की, कन्या, बालिका, बाला शेर, सिह, वनराज, केसरी वन, जंगल, विपिन, कानन वायू, पवन, समीर, हवा संसार, विश्व, जगत, दुनिया समुद्र, सिंदू, जलदी, सागर आईए बच्चो पार्ट को एक बार दोहरा लेते हैं एक ही संग्या शब्द को कई नामों से पुकारा जा सकता है एक जैसा अर्थ या समान अर्थ बताने वाले बिन-बिन शब्दों को समान आर्थी अत्वा प्रयाई वाची शब्द कहते हैं बच्चो आज का हमारा ये पार्ट समाप्त होता है धन्यवाद